Hello guys, welcome to science workshop, this is Kusum here. इस वीडियो में हम Dark Field Microscopy के बारे में पढ़ेंगे। Dark Field Microscopy क्या होता है। सो गाइस, जो light microscopy है उसी का एक टाइप है Dark Field Microscopy, जिसके अंदर हम किसी भी ऑर्गेनिज्म को विजुअलाइज करने के लिए लाइट का यूज़ करते हैं। इससे पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था ब्राइट Field Microscopy, जिसके अंदर हमने देखा था कि जो बैकग्राउंड होता है वो तो क्या होता है, ब्राइट होता है, और उसके अंदर जो इमेज हमें दिखती है वो हमें डार्क इमेज दिखती है। ओके, तो इस वीडियो में हम Dark Field Microscopy के बारे में पढ़ेंगे। इसके अलावा confocal microscopy, phase contrast microscopy and fluorescence microscopy, ये सारे टाइप के microscopy भी light microscopy के ही टाइप हैं। ठीक है, सो ये देखते हैं Dark Field Microscopy क्या होता है। Dark Field Microscopy में हम इसका principal पढ़ने वाले हैं सबसे पहले, उसके बाद में हम इसके यूजेस देखेंगे, यानी कि इसके क्या एप्लीकेशन होते हैं, उसके बाद में इसके एडवांटेज देखेंगे, then disadvantage के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, सो फर्स्टली देखते हैं dark field microscopy. Dark field microscopy में गाइस जो बैकग्राउंड होता है वो तो होता है डार्क, और जो इमेज हमें दिखेगी स्पेसिमेन की वो हमें दिखेगी ब्राइट। ओके, मान लो ये कोई आ, हमें जो भी इमेज दिख रही है यहाँ पे, वो इमेज तो हमें ब्राइट दिखेगी, ये पूरा का पूरा इसको मान सकते हैं ये डार्क है। ठीक है, इस तरह से पूरा का पूरा डार्क बैकग्राउंड होता है और इसके अंदर जो इमेज होगी वो हमें क्या होगी, लाइट दिखेगी। आप देख सकते हो जहां से रेड रेड है ये पूरा का पूरा आप मान लो कि एक डार्क बैकग्राउंड है। ठीक है, और जहाँ पे जो ब्राइट दिख रहा है बीच बीच में, ये देखो यहाँ से यहाँ से ये ब्राइट कुछ वाइट वाइट दिख रहा है, तो इस तरह से जो इमेज हमें दिखेगी वो इसमें ब्राइट दिखेगी। Okay, so dark field microscopy जो है उससे हम लिविंग जो ऑर्गेनिज्म है उनको भी देख सकते हैं। लाइक like, इनको हमें स्टेन करने की ज़रूरत नहीं होती है, अनस्टेन्ड सेल को हम यहाँ पे देख सकते हैं और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को जो है वो हम इस Dark Field Microscopy में देख सकते हैं। ब्राइट Field Microscopy में हमने देखा था कि किसी भी ट्रांसपेरेंट सेल को विजुअलाइज करने के लिए हमें उसे स्टेन करने की ज़रूरत होती है, क्योंकि स्टेन करे बिना ट्रांसपेरेंट वो जो थी वो ब्राइट बैकग्राउंड में ब्राइट ही दिख ब्राइट होने की वजह से, यानी ट्रांसपेरेंट होने की वजह से वो दिखेगी ही नहीं। इसी वजह से हम वहाँ पे स्टेन कर रहे थे और स्टेन करने की वजह से वो क्या हो जा रही थी, डेड हो जा रही थी, क्योंकि जब भी किसी सेल को हम स्टेन करेंगे तो वो डेड हो जाती है। और फिर वहाँ पे हम लिविंग सेल को जो है देख नहीं पाते हैं वहाँ पे। सो, यहाँ ये Dark Field Microscopy में एडवांटेज है कि यहाँ पे हमें स्टेन करने की ज़रूरत नहीं है और हम लिविंग सेल को जो है यहाँ पे देख सकते हैं। सो, ये जो Dark Field Microscopy है वो एक टाइप है लाइट माइक्रोस्कोप का। ओके, जिसके अंदर phase contrast, differential interface contrast and fluorescence, ये भी लाइट माइक्रोस्कोप के ही टाइप आ जाते हैं। उन्हीं में से एक है dark field microscope. Okay, so देखो इसके अंदर कुछ अपार्टस होते हैं, लाइक फर्स्ट हो गया, यहाँ पे ऑब्जेक्टिव लेंस होता है इसके अंदर Dark Field Microscope में। सेकंड स्पेसिमेन स्टेज होता है जिसके ऊपर हम स्पेसिमेन को रखते हैं यानी सैंपल को रखते हैं। Then condenser lens होता है स्पेसिमेन के नीचे, और uh, नीचे उससे भी नीचे क्या होता है, एक लाइट सोर्स होता है। ये चारों चीज़ें तो हमने ब्राइट फील्ड माइक्रोस्कोपी में भी देखी थी। फिर इसमें डिफरेंट क्या है, अगर हम इसमें डिफरेंट देखें तो आप यहाँ देख सकते हैं कंडेंसर लेंस और light source, sorry condenser lens के जस्ट नीचे uh, जो है वो सेंट्रल अपर्चर दिख रहा है। ये जो सेंट्रल अपर्चर है ना यहाँ पे, तो ये क्या है, एक ऑब्स्ट्रक्टर बोल सकते हैं हम यहाँ पे। यहाँ पे एक ऑब्स्ट्रक्टर का काम करता है। ओके, इसको हम थोड़ा डिटेल में जब पढ़ेंगे इसका पूरा प्रोसेस तब हम समझ लेंगे कि ये क्या काम करता है और यहाँ पे क्यों ज़रूरी होता है। ठीक है, सो principal देखते हैं हम। Dark Field Microscopy जो है वो उसके अंदर हम लाइट माइक्रोस्कोप का यूज़ करते हैं और इसके अंदर जो है कंडेंसर लेंस के जस्ट नीचे जो है वो एक सेंट्रल ब्लैक्ड आउट एरिया होता है, यानी कि वहाँ पे एक ओपेक डिस्क लगी होती है कंडेंसर लेंस के जस्ट नीचे, जो ओपेक डिस्क बोलते हैं उसको, जो कि एक ऑब्स्ट्रक्टर होता है उसको हम क्या बोलते हैं, ओपेक डिस्क बोलते हैं। ठीक है, सो जो कि जो लाइट आती है लाइट सोर्स से उसको डायरेक्ट ऑब्जेक्टिव लेंस पे नहीं जाने देती। वो क्या कर देती है, वो सिर्फ जो साइड से है वो लाइट जाएगी और जो स्पेसिमेन की जस्ट लाइक ऑब्जेक्ट ऑब्स्ट्रक्टर की वजह से क्या नहीं हो पाएगा, वो डायरेक्ट लाइट नहीं जाए पे, जा पाएगी आगे। ओके, सो पहले मैं आपको यहाँ पे ये बता देती हूँ, यहीं पे समझ लेते हैं। लाइक ये एक लाइट सोर्स है, यहाँ से लाइट प्रोड्यूस हुई और ये जो लाइट होती है ना वो 400 से 700 एनएम की होती है, यानी कि इसको हम विजिबल लाइट के अंदर भी ऐड कर सकते हैं। लाइक ये विजिबल लाइट होती है, 400 से 700 एनएम की लाइट इस लाइट सोर्स से प्रोड्यूस होगी। देन ये एक डार्क फील्ड स्टॉप लगा हुआ है यहाँ पे, यहाँ आप देख सकते हैं ये वाला जिसको हम ओपेक डिस्क बोल रहे हैं, और ये एक ऑब्स्ट्रक्टर का काम कर रहा है यहाँ पे। इसी को बड़ा करके यहाँ दिखाया गया है कि ये कुछ इस तरह का दिखता है और ये कंडेंसर लेंस के जस्ट नीचे है। ओके, अब यहाँ से जो लाइट जाएगी ना, इस लाइट सोर्स से जो लाइट जाएगी वो इसके ऊपर पड़ेगी ना, तो वो तो आगे जा ही नहीं पाएगी, इस डार्क फील्ड स्टॉप पे पड़ेगी, वो आगे नहीं जा पाए जा पाएगी, सॉरी। और इसकी जो साइड से जो लाइट जा रही है सिर्फ वही कंडेंसर लेंस जो है वो स्पेसिमेन तक पहुंचाएगा और स्पेसिमेन से होते हुए वो ऑब्जेक्टिव लेंस तक जा पाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे सिर्फ साइड से जो है वो लाइट जाती है डार्क फील्ड स्टॉप की वजह से, यानी ओपेक डिस्क जो लगी होती है, ये वाली ओपेक डिस्क है, इसकी वजह से सिर्फ साइड से लाइट जाएगी। देन यहाँ पे ये लाइट जा रही है और यहाँ पे कंडेंसर लेंस से किसके ऊपर चली जाती है, स्पेसिमेन पे। ओके, यहाँ स्पेसिमेन रखा हुआ है स्पेसिमेन स्टेज के ऊपर, और जो लाइट स्पेसिमेन स्टेज से टकराएगी, जो लाइट स्पेसिमेन स्टेज से टकराएगी उस उस लाइट को जो है स्पेसिमेन या फिर सैंपल जो है वो उसको स्कैटर कर देगा और ये स्कैटर्ड लाइट जो है वो ऑब्जेक्टिव लेंस तक पहुंचती है। ऑब्जेक्टिव लेंस इमेज को मैग्नीफाई करता है और देन ये जो लाइट है आई पीस लेंस तक पहुंचती है। देन फर्दर जो आई पीस लेंस है यहाँ पे इमेज मैग्नीफाई होती है और हमें यहाँ पे आई पीस लेंस यानी जो ऑब्जेक्टिव, सॉरी ऑब्जेक्टिव नहीं, ऑक्यूलर लेंस जो है वहाँ पे हमें ये दिख जाती है इमेज। सो यहाँ पे जो है वो एक डार्क तो बैकग्राउंड होगा, क्या होता है, डार्क बैकग्राउंड होता है, और जो हमें जो इमेज दिखती है वो क्या होती है, वो ब्राइट होती है, वो ब्राइट होती है, ब्राइट इमेज हमें दिखेगी, ठीक है। सो आई होप समझ में आ गया होगा, अगर किसी को नहीं आया तो थोड़ा सा एक बार वापस देख लेते हैं। तो सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले क्या होगा भाई कि लाइट सोर्स है, यहाँ से लाइट निकली, अब ये लाइट डार्क फील्ड स्टॉप पे तो जाएगी, इस वजह से डायरेक्ट तो कंडेंसर लेंस तक नहीं पहुँचे पहुँच पाएगी, सिर्फ इसके साइड से जो डार्क फील्ड स्टॉप है, ओपेक डिस्क है, इसके साइड से जो लाइट जाएगी सिर्फ वो कंडेंसर लेंस तक जाएगी। अब कंडेंसर लेंस से ये स्पेसिमेन स्टेज तक जाएगी और स्पेसिमेन के ऊपर जो लाइट पड़ती है वो स्कैटर हो जाती है और जो स्कैटर लाइट हुई ना वो ऑब्जेक्टिव लेंस तक पहुंच पाती है, और जो स्पेसिमेन पे नहीं पड़ी यानी कि अनस्कैटर्ड लाइट जो है वो बाहर की साइड में आ, हो जाती है, अनरिफ्लेक्टेड लाइट जो है वो डायरेक्ट बाहर की साइड में निकल जाती है, ऑब्जेक्टिव लेंस तक नहीं पहुंच पाती है। अब जो ऑब्जेक्टिव लेंस से ये लाइट जो है, ये लाइट की रेज जो है वो आई पीस लेंस यानी ओक्यूलर लेंस तक जाती है, क्योंकि हम आई पीस लेंस को जो है वो ऑक्यूलर लेंस भी बोलते हैं, ठीक है।
सो, यहाँ पे हमें इमेज दिखती है, यहाँ पे हमें इमेज दिखती है ऑक्यूलर लेंस या फिर आईपीस लेंस से। ओके, तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस होता है और इसके अंदर ब्राइट फील्ड माइक्रोस्कोपी के का उल्टा होता है और इसके अंदर बाकी सब जो अपार्टस है वो सेम होते हैं, लेकिन जो डार्क फील्ड स्टॉप यहाँ पे एक ऑपेक डिस्क यहाँ पे लगा हुआ होता है, ठीक है। तो ये इस principal पे बेस होता है। सो, अब यहाँ पे आपको कुछ रटने की ज़रूरत नहीं है, आप जो भी समझा है उसी को एक्सप्लेन करना है। लाइक जो Dark Field Microscopy है उसके अंदर हम एक लाइट माइक्रोस्कोप का यूज करते हैं और जिसके अंदर एक ओपेक डिस्क लगा होता है कंडेंसर लेंस के जस्ट नीचे, ठीक है। और इसको हम ब्लैक्ड आउट एरिया भी बोलते हैं, सेंट्रल ब्लैक्ड आउट एरिया बोलते हैं इसको। और इस वजह से जो लाइट है वो डायरेक्ट ऑब्जेक्टिव लेंस तक नहीं जा पाएगी और जो है सिर्फ साइड से, सिर्फ साइड से जो है वो लाइट वहाँ तक जाएगी। Then light का जो पाथ है, the path of the light is directed in such a way that it can pass through the outer edge of the condenser, यानी कंडेंसर लेंस जो था उसके जस्ट साइड से लाइट जा रही है यहाँ पे, और यहाँ बीच में जो ओपेक डिस्क है उसको रोक ले रही है। सो लाइट जो स्कैटर हुई सैंपल के द्वारा, सिर्फ वो लाइट जो सैंपल पर पड़ेगी, यहाँ पे जो सैंपल रखा हुआ है उसके ऊपर जो लाइट पड़ेगी ना, सिर्फ वो ऑब्जेक्टिव लेंस तक जाती है, ठीक है। और उसी से हमें विजुअलाइज होती है इमेज, जहाँ पे हमें एक ब्राइट इमेज दिखती है डार्क बैकग्राउंड के ऊपर। सबको समझ आ गया होगा, दो बार हम समझ चुके हैं, इनफैक्ट तीन बार समझ चुके हैं इसको। यहाँ पे भी हमने दो बार देख लिया था और थ्योरी में भी देख लिया। यहाँ पे आपने जो समझा वही थ्योरी में एक्सप्लेन करना है। अब इसके कुछ यूजेस देख लेते हैं, यानी इसके क्या-क्या यूज़ हैं या फिर क्या इसके एप्लीकेशन होते हैं वो हम देख लेते हैं Dark Field Microscopy के। जो Dark Field Microscopy होता है उसको हम जो बैक्टीरिया होते हैं, जो थिन होते हैं, डिस, डिस्टिंक्टिवली शेप्ड होते हैं, यानी कि जो शेप उसका जैसे एक स्पेसिफिक टाइप का जिसका शेप होता है या फिर थिन बैक्टीरिया होते हैं, उनको हम आइडेंटिफाई करने के लिए हम Dark Field Microscopy का जो है वो यूज़ करते हैं। सेकंड जो है इसका यूज की हम ऑब्जर्व कर सकते हैं जो लिविंग और अनस्टेन्ड सेल होती हैं उनको भी यहाँ पे ऑब्जर्व किया जा सकता है। इसके अलावा जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनकी जो इंटरनल स्ट्रक्चर होती है उसका भी यहाँ पे हम स्ट्रक्चर के बारे में पता लगा सकते हैं। और Dark Field Microscopy में जो ब्लड सेल्स होती हैं उनके बारे में हम ऑब्जर्व कर सकते हैं। साथ ही साथ जो एल्गी है उसको हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं।
द नेक्स्ट है जो metallurgical dark field microscope होता है, उसका यूज़ हम करते हैं। जो हेयरलाइन मेटल फ्रैक्चर होते हैं उसको ऑब्जर्व करने के लिए हम इस metallurgical dark field microscope का यूज़ करते हैं। इसके अलावा जो स्टीरियो डार्क फील्ड माइक्रोस्कोप होता है या फिर जेमोलॉजिकल माइक्रोस्कोप जो होता है, ये डार्क फील्ड माइक्रोस्कोप का ही एक टाइप होता है जिसको हम जो डायमंड होते हैं या फिर कुछ अदर स्टोन होते हैं, काफ़ी कीमती जो स्टोन होते हैं, उनकी स्टडी के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। इसके अलावा जो स्टीरियो डार्क फील्ड माइक्रोस्कोप है उसका यूज हम जो श्रिम्प और जो अदर इनवर्टिब्रेट्स होते हैं, श्रिम्प यानी जो झींगा होते हैं ना, उनको ऑब्जर्व करने के लिए और कुछ और भी इनवर्टिब्रेट्स को ऑब्जर्व करने के लिए हम स्टीरियो डार्क फील्ड माइक्रोस्कोप का यूज़ करते हैं। जैसे कि मेटल अर्जिकल हो गया, यहाँ पे मेटल वर्ड ही आ रहा है, इस वजह से हम यहाँ पे बोल रहे हैं जो हेयर लाइन बहुत ही पतले होते हैं, जो मेटल फ्रैक्चर, उसको ऑब्जर्व करने के लिए हम यहाँ पे इसका यूज़ कर रहे हैं। और जो स्टीरियो डार्क फील्ड माइक्रोस्कोप यानी कि ये भी एक डार्क फील्ड माइक्रोस्कोप का ही एक टाइप होता है जिससे हम क्या करते हैं, डायमंड्स को और जो प्रीसियस स्टोन्स होते होते हैं, लाइक बहुत सारे कीमती पत्थर जो होते हैं, उनकी स्टडी के लिए यूज़ करते हैं। और कुछ श्रिम्प्स यानी कुछ झींगा मछली भी बोल सकते हैं, उनके बारे में स्टडी करने के लिए, उनको ऑब्जर्व करने के लिए या फिर कुछ अदर इन्वर्टिब्रेट्स को ऑब्जर्व करने के लिए जो है हम डार्क फील्ड माइक्रोस्कोपी का यूज़ करते हैं। तो ये इसके इतने सारे कुछ यूजेस हैं, आई होप दिमाग में रह ही जाएंगे। देन हम इसके कुछ एडवांटेज देखते हैं, इसके क्या-क्या एडवांटेज यानी कि भाई क्या फ़ायदे हैं इसके, इस माइक्रोस्कोपी के। Resolution by dark field microscopy is somewhat better than bright field microscopy. जो इसका रिजोल्यूशन जो है वो ब्राइट फील्ड माइक्रोस्कोपी के कंपैरिजन में अगर हम देखें तो डार्क फील्ड माइक्रोस्कोपी का जो रिजोल्यूशन है वो ज़्यादा अच्छा होता है। ठीक है, रिजोल्यूशन का मतलब क्या हुआ, कितना क्लियर हम उस इमेज को देख पा रहे हैं। ठीक है, लाइक <clears throat> हमने फर्स्ट वीडियो में देखा था कि रिजोल्यूशन पावर यानी कि कोई भी इमेज जो है उसको हम कितना क्लियर देख सकते हैं उसको हम बोलते हैं रिजोल्यूशन पावर। और मैग्निफिकेशन पावर देखा था कि मैग्निफिकेशन पावर कितना बड़ा इमेज को हम देख सकते हैं उसको हम मैग्नीफाई करना बोलते हैं। ठीक है, सो रिजोल्यूशन पावर जो है डार्क फील्ड माइक्रोस्कोपी का वो ज़्यादा होता है as compare to bright field microscopy. It improves image contrast without the use of stain and thus do not kill cells. यहाँ पे हमें जो सेल है उसको स्टेन करने की ज़रूरत नहीं होती, इस वजह से जो सेल है उसको हमें मारना नहीं पड़ता, क्योंकि जब हम स्टेन करेंगे तो सेल जो है वो डेड हो जाएगी। सो यहाँ पे हम लिविंग सेल को यहाँ पे विजुअलाइज कर सकते हैं। ठीक है, सेकंड ये हमारा एडवांटेज हो गया इसका। थर्ड एडवांटेज पे आते हैं, direct detection of non culturable bacteria present in patient samples. जो भी पेशेंट में पेशेंट सैंपल में जो बैक्टीरिया है, नॉन कल्चरेबल बैक्टीरिया जो होते हैं, जो भी प्रेजेंट है, उसको डिटेक्ट करने के लिए, उसकी पहचान करने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। No sample preparation is required. यहाँ पे लाइक हम, हमें कोई, हमारे पास में कोई भी सेल है, उस सेल को कुछ प्रिपेयर नहीं करना। लाइक ब्राइट फील्ड में भी अगर हम देखें, ब्राइट Field Microscopy में भी अगर हम देखें, तो वहाँ क्या करना पड़ रहा है कि ट्रांसपेरेंट जो सेल है उसको हमें स्टेन करना पड़ रहा है। एक तरह से प्रिपरेशन तो करना पड़ ही रहा है वहाँ पे, स्टेन करे बिना तो वहाँ पे दिखेगी ही नहीं। यहाँ पे तो अगर ट्रांसपेरेंट सेल भी है तो हम डायरेक्ट माइक्रोस्कोप के अंदर रखते हैं उस सैंपल को और हमें वहाँ पे इमेज विजुअलाइज हो सकती है। लेकिन सो इस वजह से तो क्या हो रहा है कि प्रिपरेशन की कोई ज़रूरत नहीं है, सैंपल को प्रिपेयर करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये भी एक बेनिफिट है इसका, क्योंकि इससे टाइम सेविंग होती है, टाइम बचता है इससे। एंड नेक्स्ट है it requires no special setup. कोई भी स्पेशल सेटअप की ज़रूरत नहीं है। Even a light microscope can be converted to dark field. यहाँ पे जो लाइट माइक्रोस्कोप है वही Dark Field Microscopy में कन्वर्ट किया जा सकता है, ठीक है। तो उसके अंदर हमें क्या करना होगा, एक ओपेक डिस्क लगा देनी होती है कंडेंसर लेंस के जस्ट नीचे। तो इसमें कुछ ज़्यादा सेटअप की भी ज़रूरत नहीं होती, ये भी एक तरह से एडवांटेज है इसका। और इसके अलावा ये भी ईजी टू यूज़ होती है, ईजी टू यूज़ होती है, लाइक यूज़ करने में इतना कुछ खास झंझट नहीं होता और सिंपल माइक्रोस्कोपिक टेक्निक है, आसानी से हम इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। सो डिसएडवांटेज में आ जाता है necessity to examine wet moist specimen containing living organisms very quickly. Like जो भी नमी वाले और जो मॉइस्ट स्पेसिमेन होते हैं तो उनको बहुत जल्दी वो जो है ज़रूरी होता है उनको और ऑब्जर्व करना, यानी कि उसके अंदर देख पाना। और क्योंकि जो मूविंग बैक्टीरिया होते हैं उन, उनको डिटेक्शन के लिए बहुत जल्दी ये प्रोसेस करना होगा, वरना वहाँ पे जो हमारे पास में ऑब्जेक्ट है वो डैमेज हो जाएगा बाद में, ठीक है। प्रॉपर जो स्ट्रक्चर है वो हमें देखने को नहीं मिल पाएगी वहाँ पे। Then next जो है वो है अगर हमारे पास में कोई भी सैंपल है तो वो स्ट्रांगली इल्यूमिनेटेड होना चाहिए, यानी कि अगर डार्क फील्ड है तो वो लाइट को बिखेरने वाला हो, एक तरह से हम बोल सकते हैं, है ना। तो अगर ज़्यादा ही वो लाइट बिखेरने वाला है तो वो सैंपल को डैमेज भी कर सकता है, लाइक जो इमेज हमें मिलेगी वो प्रॉपर इमेज नहीं मिल पाएगी। Then वहाँ पे जैसे कि कवर स्लिप है, यहाँ पे हमने सैंपल रखा है, उसके आसपास में जो है वो डस्ट पार्टिकल्स भी आ सकते हैं। यहाँ पे यही लिखा हुआ है जो डस्ट पार्टिकल्स है वो भी लाइट को इल्यूमिनेट करते हैं, ठीक है, लाइट बिखेरते हैं तो इस वजह से जो स्ट्रक्चर हमें दिखेगी, जो इमेज हमें दिखेगी, उसके अंदर जो ये डस्ट पार्टिकल्स है इसकी इमेज भी आ जाएगी, तो हमें क्लियर नहीं हो पाएगा कि ये, ये वाली इमेज जो है वो उसी के अंदर ऐड है या फिर अलग है। यानी कि जो सैंपल हम देख रहे हैं उसके अंदर डस्ट पार्टिकल आने की वजह से वो इमेज ख़राब हो जाएगी। देन जो सैंपल है, जो मटेरियल है सैंपल पे, उसको हम स्प्रेड, हमें स्प्रेड करना होता है थिनली। अगर वो डेंस प्रिपरेशन होगा तो हमें जो इमेज है वो डार्क फील्ड में वो एक्यूरेसी नहीं दे पाएगी। यानी कि मान लो ये कोई सघन यानी कि डेंस पार्टिकल है और इसको हमें थिनली स्प्रेड करना होता है, लाइक थिनली स्प्रेड करना होता है। अगर ये ठीक तरह से नहीं करा गया तो क्या होगा कि जो इमेज है उसकी एक्यूरेसी हमें नहीं मिल पाएगी उसकी स्ट्रक्चर की। तो इसके साथ ये कुछ डिसएडवांटेज भी थे, यानी इसके कुछ नुकसान भी थे। सबसे ज़्यादा जो है मैन ये, ये वाला याद रखना कि इसके अंदर जो डस्ट पार्टिकल्स आ जाते हैं ना, उसकी वजह से डस्ट भी हमें इमेज के अंदर ऑक्यूलर लेंस में जब हम देखते हैं वहाँ दिखाई देती है उसकी स्ट्रक्चर भी। और यहाँ पे जैसे कि कुछ स्प्रेड करना होता है हमें मटेरियल को थिनली, और डेंस प्रिपरेशन जो है वो किसको अफेक्ट करेगी, इसकी कॉन्ट्रास्ट और एक्यूरेसी को अफेक्ट करेगी, यानी कि एक एक्यूरेट इमेज हमें नहीं मिल पाएगी। साथ ही साथ जो इमेज जो है, सॉरी जो सैंपल है वो स्ट्रांगली इल्यूमिनेटेड हो, यानी कि वो कुछ ज़्यादा ही प्रकाश बिखेरने वाला हो, लाइट को इल्यूमिनेट करने वाला हो, जिसकी वजह से इमेज जो है या सैंपल जो है वो डैमेज हो सकता है। तो ये कुछ इसके डिसएडवांटेज थे, ठीक है। सो आई होप समझ में आ गया होगा। एक बार इसको समराइज कर लेते हैं। हमने पढ़ा है dark field microscopy, okay, dark field microscopy. देखो मैं थोड़ा सा शायद फास्ट बोल रही हूँ, लाइक थोड़ा सा फास्ट लेके जा रही हूँ, लेकिन मैं वही चीज़ जो है रिपीट कर देती हूँ, तो आई होप वो उस वजह से समझ में आ ही जाती होगी। एक बार नहीं, मैं दो दो बार बोल देती हूँ तो ज़्यादा समझ में आ जाती होगी। सो फास्ट का आई होप कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। सो Dark Field Microscopy में हमने देखा कि जो बैकग्राउंड होता है, बैकग्राउंड होगा वो क्या होगा, वो होगा भाई डार्क, ठीक है। ये कुछ मेन की पॉइंट्स याद रखना। और जो इमेज है वो हमें कैसे दिखेगी, वो एक ब्राइट इमेज दिखेगी, ठीक है, एक ब्राइट इमेज हमें दिखेगी डार्क बैकग्राउंड में, Dark Field Microscopy में। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके अलावा जो एक होता है इसके अंदर अपार्टस में एक होता है भाई ऑक्यूलर लेंस, या फिर जिसको हम आई पीस लेंस भी बोल सकते हैं, ऑक्यूलर लेंस। एंड सेकंड यहाँ पे आ जाएगा ऑब्जेक्टिव लेंस, ऑब्जेक्टिव लेंस।
एंड थर्ड आ जाएगा यहाँ पे हमारा स्पेसिमेन स्टेज। स्पेसिमेन स्टेज यहाँ पे रखा हुआ होता है, लगा हुआ होता है सॉरी। एंड फोर्थ यहाँ पे कंडेंसर लेंस होता है, कंडेंसर लेंस होता है। और कंडेंसर लेंस के जस्ट नीचे क्या होता है, वो होता है एक डार्क फील्ड एरिया, जिसको हम यहाँ पे ऑब्स्ट्रैक्टर बोल सकते हैं। ऑब्स्ट्रैक्टर लगा होता है और जिसको हम ओपेक डिस्क बोलते हैं। एक ओपेक डिस्क लगी होती है, ठीक है, जो कि ऑब्स्ट्रैक्टर का काम करती है। और इसके नीचे लगा होता है लाइट सोर्स। लाइट सोर्स इसमें हमने इसका principal देखा then कि लाइट सोर्स से लाइट निकलेगी, ऑब्स्ट्रैक्टर पे जाएगी, वो तो डायरेक्ट कंडेंसर लेंस पे पहुँचने नहीं देगा, लेकिन इसके जो साइड से लाइट जाएगी वो कंडेंसर लेंस तक पहुँचती है। और कंडेंसर लेंस के जस्ट साइड से जो लाइट जाती है वो स्पेसिमेन पे जाती है और स्पेसिमेन के ऊपर जो लाइट पड़ेगी, सिर्फ जो स्पेसिमेन को क्रॉस करके जाएगी यानी उसको टच करके जाएगी, वही लाइट ऑब्जेक्टिव लेंस तक पहुँच पाएगी और बाकी की जो लाइट है वो बाहर की साइड में निकल जाएगी, वो ऑब्जेक्टिव लेंस तक नहीं पहुँच पाएगी। और then ये जाती है ऑक्यूलर लेंस तक और यहाँ पे हमें एक डार्क बैकग्राउंड पे ब्राइट इमेज दिखती है, ठीक है। और जिसके बाद में हमने क्या देखा, हमने देखा इसका dark field microscopy D F M बोल सकते हैं। Then हमने इसके यूजेस देखे, कहाँ कहाँ इसके यूज़ होते हैं। Then हमने इसके एडवांटेज देखे कि इसके क्या क्या फ़ायदे हैं, एडवांटेज। Then हमने इसके डिसएडवांटेज देखे, डिसएडवांटेज, ठीक है। यूजेस हमने देखा कि हम देखते हैं कि जो भी ब्लड सेल्स होती हैं उनको ऑब्जर्व करने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। जो एल्गी होती है उसको आइडेंटिफाई करने के लिए या फिर उसको ऑब्जर्व करने के लिए, या फिर जो बैक्टीरिया होते हैं कुछ स्पेसिफिक स्ट्रक्चर या शेप जिनकी होती है, जो थिन होते हैं, उनको ऑब्जर्व करने के लिए, आइडेंटिफाई करने के लिए हम डी एफ एम यानी Dark Field Microscopy का यूज़ करते हैं। और जो स्टोन्स होते हैं जैसे कि डायमंड हो गए यानी हीरा हो गया, कुछ और भी स्टोन्स होते हैं बहुत कीमती जो स्टोन होते हैं, उनको देखने के लिए, उनको उनकी बारे में स्टडी करने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। एडवांटेज में हमने देखा कि ये जो माइक्रोस्कोपी है इसमें हमने अनस्टेन्ड जो सेल है उनको भी हम इजीली देख सकते हैं, यानी कि हम लाइव सेल्स को भी देख सकते हैं। और ईजी है ये कुछ यूज़ करने के लिए और ये कुछ एडवांटेज थे इसके। और डिसएडवांटेज में मेनली हम देखते हैं कि इसके अंदर जो है डस्ट पार्टिकल आ जाते हैं, जिसकी वजह से जो इमेज दिखती है हमें, जो इमेज दिखती है वो क्लियर इमेज नहीं दिख पाती, यानी कि उसके अंदर डस्ट पार्टिकल की इमेज भी मिक्स हो जाती है। तो ये कुछ आ, हमने देखा डीएफएम के बारे में, यानी Dark Field Microscopy के बारे में। आई होप सब समझ में आ गया होगा। सो, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ गाइस लाइक कर देना, लाइक करने में तो क्या ही जा रहा है। शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ में, अपने जो भी क्लास के स्टूडेंट हैं उनके साथ भी शेयर कर सकते हो। और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना, ताकि जो नेक्स्ट वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन भी आपको मिल जाए। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।